इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 4.2 इसका क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट, उसका फिफ्थ पार्ट है ये, यानी कि क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का पांचवा पार्ट। इससे पहले जो चार पार्ट हैं उनको हम डिस्कस कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है hundred x square minus twenty x plus one is equals to zero. इसके हमको रूट्स फाइंड आउट करने हैं। जो प्रीवियस वीडियोस हैं उनमें मैं बता चुका हूं कि जब आपको रूट फाइंड आउट करने होते हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि यहाँ पे है हंड्रेड। इसका मल्टीप्लाई करना पड़ता है हमें लास्ट टर्म से, यानी कि हमको कांस्टेंट टर्म जो होता है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो हंड्रेड है और हंड्रेड का मल्टीप्लाई वन, तो वो क्या आएगा, हंड्रेड ही आएगा। अब हमको क्या है, हंड्रेड के प्राइम फैक्टर्स करने हैं, तो सबसे पहले इसके प्राइम फैक्टर्स कर लेते हैं। तो ये टू से डिविजिबल है, तो टू का डिवाइड जब हंड्रेड में लगाएंगे तो ये फिफ्टीन टाइम जाएगा। टू का डिवाइड जब फिफ्टी में लगाएंगे तो ट्वेंटी फाइव टाइम जाएगा। अब ये सिर्फ फाइव से डिविजिबल है तो फाइव टाइम एंड लास्ट में ये भी फाइव से तो वन टाइम। अब हमको क्या करना होता है, इसको प्लस माइनस करके हमारे पास में क्या वैल्यूज आई हैं, टू मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में टू, सॉरी मल्टीप्लाई में फाइव एंड मल्टीप्लाई में फाइव। इनको हमें प्लस माइनस करके माइनस ट्वेंटी लाना है। तो अब अगर हम इसको देखो फाइव टू जा ten and this will five two जा टेन, तो ten x minus ten x और इसको भी माइनस, यानी minus ten x and minus ten x, ये ऐड होके क्या हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी एक्स, यानी कि यहीं से हमें क्वेश्चन को पकड़ना है। तो चलिए देखते हैं अगला स्टेप। तो स्टूडेंट्स हमने इसको यही लिख दिया ten, hundred x square minus ten x minus ten x plus one is equals to zero. अब क्या करते हैं, हम पहले दो टर्म में से कॉमन जो आता है उसको निकालने की कोशिश करते हैं और सेकंड दो टर्म में से जो कॉमन आता है उसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो पहले दोनों टर्मों में से स्टूडेंट्स टेन एक्स कॉमन आ रहा है तो टेन एक्स हमने कॉमन निकाल लिया। जब हम टेन एक्स कॉमन निकाल चुके हैं तो हमारा अंदर क्या बचेगा, टेन एक्स एंड यहाँ पे बचेगा हमारा वन, तो हमारा वन आ चुका है। एक बार चेक कर लेते हैं, जब टेन का मल्टीप्लाई टेन से करेंगे तो हंड्रेड आएगा एंड एक्स का मल्टीप्लाई जब एक्स से करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा। अब टेन एक्स का मल्टीप्लाई जब वन से करेंगे तो टेन एक्स ही आने वाला है, यानी कि हमारी जो वैल्यूज आई हैं वो करेक्ट हैं। इनमें से देखते हैं यहाँ पे जो वैल्यूज स्टूडेंट्स यहाँ आती हैं, जो वैल्यूज यहाँ आएगी उसी वैल्यू का यूज हम यहाँ करते हैं, यानी सेम वैल्यूज यहाँ आती हैं। हर बार मैं यही बताता हूँ, ये वैल्यू और ये वैल्यू हमेशा इक्वल आती है। अगर आपकी वैल्यू इक्वल नहीं आ रही है इसका मतलब आप कुछ मिस्टेक कर रहे हैं।
जब यहाँ ये वैल्यू आ चुकी है तो स्टूडेंट यहाँ माइनस वन लिखेंगे। जब माइनस वन का मल्टीप्लाई टेन एक्स से करेंगे तो हमारा क्या आएगा? माइनस टेन एक्स और माइनस वन का मल्टीप्लाई जब माइनस वन से करेंगे तो हमारा प्लस वन आएगा, क्योंकि हमको पता है माइनस वन मल्टीप्लाइड में माइनस वन तो माइनस माइनस क्या हो जाते हैं? प्लस हो जाता है। तो स्टूडेंट यहाँ तक हमारा क्वेश्चन हो चुका है। आगे के स्टेप में अगर हम देखें तो हमारे पास में जो वैल्यूज आई हैं, यानी एक तो ये वैल्यू, इनमें से हमें एक वैल्यू लेनी होती है और सेकंड वैल्यू हमारी होती है ये वाली, यानी कि टेन एक्स माइनस वन। तो इत्तेफाक से स्टूडेंट्स यहाँ पे दोनों ही वैल्यूज क्या है? सेम है। तो हमने इसको लिख दिया टेन एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। तो इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं ten x minus one multiply में टेन एक्स माइनस वन। तो या तो ये वैल्यू जीरो होगी या ये वैल्यू जीरो होगी, तो हम इन दोनों को जीरो के इक्वल रख देते हैं। तो जब जीरो के इक्वल रखेंगे तो देखिए ten x minus one is equals to zero, तो ten x is equals to positive one और x is equals to one upon ten. तो स्टूडेंट्स हमारी जो वैल्यूज हैं वो आ चुकी हैं one upon ten and one upon ten. तो ये था एंड ऑफ द वीडियो. आपके जो पांचों पार्ट हैं वो हम करा चुके हैं। तो आ, आ, आगे के वीडियो में हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो thank you for watching this video, धन्यवाद। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।